Hello Friends, Welcome to WAMS Academy दोस्तो आची क्लास से हम नमबर सिस्टम का नया टॉपिक शुरू करेंगे और उस टॉपिक का नाम क्या है? सिरीज यह आप कह सकते हैं सिरीज वाले कोशन अब यह सिरीज वाले कोशन का मतलब क्या है? दोस्तो एक्जाम में कोशन बन सकता है और बनता है दोस्तो वो कोशन कैसा बनता है दोस्तो आपको ने एक सिरीज दी जाएगी उसमें बहुत सारे नमबर होंगे और आपको ना उन नमबर को प्लस करना होगा अगर आप basic method से plus करने बैठ जाओगे तो कभी भी नहीं कर सकते हैं आप लोग अब होता है क्या है दोश्तो उन number में कुछ pattern follow करते हैं वो numbers वो numbers क्या करते हैं कुछ pattern को follow करते हैं अब बच्चों में क्या करूँगा दोश्तो मैं आपको जितनी भी series exam में बन सकती है जिनका paper में sum निकालने के लिए आ सकता है योगफल निकालने के लिए आ सकता है मैं आपको सारी series करवाऊंगा और मैं आपको ये सिखाऊंगा कि उन series का sum आप paper में कैसे निकाल सकते हैं using formula या किसी भी trick के साथ तो देखें दोश्तो आज की class का पहला question find the value of 1 plus 2 plus 3 plus dadda dash plus 65 अब मैंने हिंदी में भी question लिख दिया है जो हिंदी में comfortable है कि 1 plus 2 plus 3 plus 4 dadda dash 65 का मान ग्याद कीजिए देखें दोश्तो यही मतलब होता है series का अब exam में अगर इस series आपके सामने आ जाए अब यह कुई है कि आप ऐसे करने बैठ जाओगे कि 1 plus 2 3, 3 plus 3 6, 3 के बाद भी 4 आएगा 6 plus 4 10, आप भी समझदा रहें यार अगर आप ऐसे करने बैठ जाएंगे यह question exam में कभी भी नहीं हो पाएगा exam में छोड़िए, घर पे भी आप अगर आप ऐसे करने रख जाएंगे तो आप नहीं कर पाएंगे, बहुत मुश्किल हो जाएगा तो बस देखिए, अब इसी टाइप की स्रीज exam में क्या क्या बन सकते हैं मैं आपको सिखाऊंगा, देखिए दोस्तों आपको पता होगा एक concept होता है natural number प्राकत संख्या, वो क्या होती है प्राकत संख्या, natural number क्या होती है जो 1 से स्टार्ट होती है, जैसे 1 2, 3, 4, 5 डडड़ डश, अप टो इंफिनिटी ये सब natural number होती है, तो ये सब क्या होती है प्राकत संख्या होती है, तो दोस्तों एक फॉर्मला होता है, अगर आपके पास ये स्रीज है, जो 1 से स्टार्ट होती है, और आपको 1 से लेकर N तक के number को plus करना है 1 से लेकर N तक के number को plus करना है, तो दोस्तों उसको plus करने के जो फॉर्मला होता है, वो होता है N into N plus 1 upon 2, बस अब आपको ये formula याद रखना है, तो जैसे स्रीज आपके सामने आजाएगी कि कोई स्रीज 1 से स्टार्ट हो रही है और n तक जा रही है और आपको उसे प्लस करना है तो इसको प्लस करने का फॉर्मला क्या होता है n into n plus 1 upon me 2 अब n का मतलब दोस्तों में इसा ध्यान डखना n का मतलब होता है उस स्रीज में कितने नमबर है अब दोस्तों अगर स्रीज 1 से स्टार्ट हो रही है तो यह बात तो confirm है जो आपका last number होगा स्रीज में उतने नमबर होगे तो जैसे मेरा वाला question देखिए आप अब मुझे निकालना है 1 plus 2 plus 3 अब 2 65 तक कर सम कितना होगा तो यहाँ पर formula होता है n multiply n plus 1 अप उन में 2 तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका n है वो कितना बन गया दोस्तो 65 बन गया तो जहाँ जाए n आप क्या पूट कीजिए 65 तो मैंने 65 लिखा फिर 65 plus 1 कितना आ गया 66 आ गया और अप उन में 2 आ गया आप 66 2 से cancel हो जाएगा 33 पर अब आप 65 को 33 से क्या कीजिए multiply तो आपका answer आएगा 2145 तो इसका मतलब क्या हुआ अगर आप 1 से लेके 65 तक के नंबर को plus करें तो आपका योगफल आपका सम कितना आएगा 2145 आएगा यह मतलब होता है स्रीज वाले questions का और मैंने बोला था न कि एक pattern को follow करते हैं बिल्कुल pattern को follow कर रहे हैं हर नंबर में एक एका gap है अब देखें दोस्तों अगला question अब question exam में ऐसे भी आ सकता है language के रूप में find the sum of first hundred natural number की पर्थम सो प्राकत संख्याओं का योगफल ग्यात कीजिए बई पर्थम सो प्राकत संख्या है first hundred natural number का मतलब क्य हुआ भई natural number 1 से start होते हैं कि आपको sum क्या निकालना है 1 से लेकर hundred तक के number का sum निकालना है तो exam में वो ऐसे भी आपको sweet दे सकते हैं या language भी question पूछ सकते हैं उससे कोई फार्थ नहीं पड़ता अगर आपसे बोलता है कि पहले 100 natural number का sum निकालो प्राकत संख्या का sum निकालो 100 तो बात तो वही है ना क्योंकि प्राकत संख्या natural number 1 से start होते हैं तो हमें sum निकालना है एक से लेकर 100 तक की number का तो दोस्तों formula क्या होता है 100 मतलब n n into n plus 1 100 plus 1 101 upon me 2 तो ये 50 पे जाएगा 50 को 101 से multiply कीजिए आपका अंसर आएगा 5050 तो एक से लेके 100 तक के जो natural number होते हैं उनका sum कितना होता है 5050 होता है दोस्तों सारे formula आप note करते हैं ये 8 नो formula में आपको बताऊंगा एक पहला formula था कि अगर आपको starting के n natural number को plus करना हो तो ये formula हो multiply n plus 1 upon me 2 formula आप note करते रहना अगर आपको formula आदो जाएंगे ये chapter है series वाला फिर ये आपके लिए कुछ भी नहीं है दोस्तों अब चलते हैं दोस्तों अगले question की तरफ अब ये अगला question अब देखें दोस्तों में बारबा question ही लिखूंगा find the value of कि इसका मान गयात कीजिए मैं में एक series लिखी और equal to question mark कर दिया है बस आप समझ जाना आपको इसकी value find करने और common sense वाली बात है अगर exam में भी ऐसे लिखावा आता है ना बीच में plus का sign है तो आपको क्या करना है प्लस ही करना है अब देखें दोस्तों ये नई series आ गई पिछली series में natural number थे प्राकत संख्या है क्या natural number के उपर square तो ये दूसरी series होगे मारे लिए तो देखें दोस्तों अगर आपको किसी भी series में natural number के square दे रखें हो और आपको उनका sum निकालना हो बत दोस्ते बात ध्यान लखना चाहे पिछली series थी या ये वाली series है ये formula तभी लागू होंगे अगर आपके natural number 1 से start ह होंगे ठीके ना जी ये बात ध्यान लखना तो 1 का square plus 2 का square plus 3 का square और up to n का square अगर आपको इसका sum निकालना है आपको इसका योकफल निकालना है तो दोस्तों इसका formula होता है n into n plus 1 into 2n plus 1 upon में 6 होता है तो देखिए अगर मैं अब यहाँ पर बात करूंँ दोस्तों इस series की n का मतलब होता है इस series में कितने number है क्योंकि number 1 से start हो रहे ना तो इसमें जो n है आपका 10 बन जाएगा तो इसमें 10 number है तो आपका n 10 बन गया तो आप क्या कीजिए n की जगा 10 लिखिए 10 n plus 1 10 plus 1 11 2n plus 1 2 into 10 20 20 plus 1 21 अब उन में 6 6 fix होता है यह formula में आने आना है अब देखे दोश्तों यह 2 से कड़ेगा यह 5 पे गया यह 3 पे गया और यह किस पे गया दोश्तों 7 बन गया तो यह 55 into 7 बन गया तो कितना आ जाएगा यह 385 आ जाएगा तो अगर आप 1 के square से लेकर 10 तक के square को plus करेंगे तो कितन आएगा 385 बस अब एक्जाम में क्या हो सकता है यह 10 का square है 20 का square 15 का square 30 का square 40 का square कुछ भी आ सकता है देखे दोस्तों अगला question यह question वोई language में आ गया find the sum of squares of first 50 natural numbers अब जो श्रिण हिंदी में comfortable है प्रथम 50 प्राकत संख्याओं के वर्गों का योगफल ग्यात कीजिए दोस्तों बात तो वही है ना प्राकत संख्याओं natural number 1 से start होती है और हमें पहले 50 natural number वही पहले 50 natural number क्या हो गए एक से लेके 50 तक तो हमें उनके square का sum निकालन है तो दोस्तों बात तो वही हो गई कि 1 का square प्लस 2 का square प्लस 3 का square और प्लस प्लस डैट डैश कर देंगे 50 का square हमने आपको यह formula बताया अगर आपको 1 के square से लेकर n तक के square तक का sum निकालना हो तो formula क्या होता है n into n plus 1 into 2n plus 1 upon 6 दोस्तों जैसे मैंने बोला है सारे formula copy बच्चे स नोट कर लेना तो देखें आपर n 50 बन गया तो 50 n plus 1 51 2n plus 1 कितना है दोस्तों 101 आ जाएगा क्योंकि 2 into 50 100 100 plus 1 101 upon में तो 6 दोस्तों fix है वो तो 6 आना ही आना है देखें दोस्तों किस पर जाएगा 2 पे जाएगा और यह 17 पे जाएगा और यह 25 पे जाएगा आपका तो यह आपका बन गया 25 into 17 और into 101 अब इन्हें आपस में multiply कीजिए 25 को जब आप 101 से गुणा करेंगे तो 25 25 आएगा और फिर इसको आप किस से गुणा कीजिए 17 से गुणा कीजिए तो देखिए 2525 को 17 से 3 17 तो 5 2 5 2 तो दोस्तों आपका जो प्लस करने पर आएगा यह तो देखिए यह आपका अंसर आ गया 42,925 तो अगर आप पहले 50 प्राकर संख्याओं के वर्गों का योक्षण निकालेंगे तो आपका अंसर कितना आएगा 42,925 देखिए अगली स्रीच किया है स्रीच वही है कि natural number आएगे लेकिन दोस्तों इसा cube आगए देखिए 1 cube प्लस 2 cube प्लस 3 cube प्लस डैडड़ डैश प्लस 10 का cube इसको प्लस करने पर क्या अंसर आएगा यह भी natural number है इसमें पावर 3 आ रही है घन हो गया पावर cube हो गई जी तो देखिए अगर आपको natural number के cube का सम निकालना हो मतल का formula होता है n multiply n प्लस 1 upon में 2 और उसका whole square कर दीजिए आप लो क्या कर दीजिए whole square n का मतलब वही होता है कि मेरी इस स्रीज में कितने number है क्योंकि number 1 से start हो रहे है न तो common sense वाली बात है इसमें 10 number है तो देखिए अब इसका sum कैसे निकलेगा n तो 10 बन गया 10 into 10 प्लस 1 11 upon में 2 whole square तो यह 5 पे cancel हो गया 11 into 5 55 और यह बन गया 55 का square अब आ 55 का square कर दीजिए जो कितना हैगा 3025 आएगा दोस्तो तो अगर आप 1 के cube से लेकर 10 के cube को प्लस करते है तो आप का answer कितना हैगा 3025 दोस्तो यह आपकी तीसरी स्रीज है तो यह से आप अच्छे से note कर लिजिए इसका formula इस अगला question दोस्तो एक नही स्रीज बन गई अब इसमें देखिए आपको sum निकालना है 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 99 तक का अब देखिए दोस्तो है तो यह natural number लेकिन यह consecutive करमागत natural number नहीं है क्योंकि 1 के बाद तो 2 आता है अगर 1 2 प्लस 3 प्लस 4 होता फिर तो यह पहली स्रीज बन जाती natural number की स्रीज बन जाती लेकिन देखिए इसमें भी नहीं खासियत है एक feature है स्रीज में 1 के बाद 3 3 के बाद 5 फिर 5 के बाद 7 इसी pattern को यह स्रीज फोलो कर रही है तो दोस्तों यह odd number है विशम संख्याएं है और अगर आपको आपकी स्रीज 1 से start हो रही है और वो स्रीज odd number की स्रीज है किसकी स्रीज है odd number की स्रीज मानि 1 प्लस 3 प्लस 5 और अप टू 2N माइनस 1 और आपको ऐसी स्रीज का योगफ़ल निकालना है ऐसी स्रीज का sum निकालना है तो दोस्तों उसका formula होता है n square क्या formula होता है n square तो कितना simple formula है अब सुनिए n का मतलब क्या होता है n का मतल वो ही है कि इस स्रीज में कितने नंबर है अब दोस्तों जब आपकी स्रीज 1 से स्टार्ट होती है न और नंबर लगातार होते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो जो आपका आखरी नंबर होता है वो ही आपका N बन जाता है लेकिन सुनिए अब यहाँ पर गैप आ रहा है एक के बाद 3, 3 के बाद 5 तो आप बड़ी common sense वाली बात है न अब N 99 नहीं बनेगा तो अब इसका मतलब क्या हुआ देखिए दोस्तों यह एक से लेकि 99 तक जो आपके ओर नंबर होती है जो विशम संख्याई होती है वो 50 होती है एक से लेकि 99 तक 50 क्या होती है आपकी विशम संख्याई होती ह और नंबर होता है तो इसका मतलब क्या हुआ यहाँ पर आपका N 50 बन गया और मैंने आपको क्या बताया अगर आपकी स्रीज 1 से स्टार्ट हो रही है और वो एक विशम संख्या की स्रीज है किसकी स्रीज है विशम संख्या की स्रीज है तो बास हमेशा ध्यान लखेंगे उस उसका sum निकालने का formula क्या होता है कि जितनी उसके अंदर number है जितनी उसके अंदर terms है उसका square कर दीजिए और एक से लेके 99 तक कितने odd number है पचास है तो हम क्या कर देंगे 50 का square और दोस्तों 50 का square कितना होता है 25 होता है तो इसका अदर क्या हुआ कि अगर आप एक से लेके 99 तक के odd number को plus करेंगे तो आपका अंसर 25 हो आएगा यह आपकी चोथी स्रीज है और कितनी simple स्रीज है जब भी आपको odd number को plus करना हो वन से नंबर स्टार्ट होने चाहिए बात ध्यान रखना यह n square वाला formula तब ही यह n square वाला formula तब ही लगेगा जब आपकी स्रीज पहले odd number से start होगी 1 से 1 plus 3 बस फिर आपको क्या देखना होता है कि इस स्रीज में कितने नंबर है जितने नंबर हो उतना इसका square कर दीजिए इस स्रीज में 50 नंबर थे क्योंकि एक से लेके 99 तक 50 odd number आएंगे कितने odd number find the sum of all odd natural number from 1 to 120 कि रहा है एक से 120 तक सभी प्राकत विशम संख्याओं का योगफल ग्याद कीजिए अब एक से लेकर 120 तक एक तरीका तो यह आपके पास सिधा आप सोच लीजिए कि एक से लेकर 120 तक कितने विशम नंबर आते हैं कितने odd number आते हैं 60 आते हैं न जी और मैं आप वो क्या बताया कि भाई जितने odd number होते हैं वह उसका square गड़ दीजिए तो 60 का square क्या बन जाएगा 36 बन जाएगा लीजिए दोस्तों अंसर आ गया बिना pen का use करें अब आप करवा देता हूं एक से लेके 20 तक के odd number किसरी जैसे बनेगी अगर आप proper बनाएगे और दोस्तों य कितने odd number है 60 odd number है तो आप कंसा कितना बन जाएगा 60 का square बन जाएगा अब दोस्तों हो सकता है कि आपके दिल में एक बात आ रही हो यह 60 odd number कैसे निकले बड़े सिंपल सी बात है ना आप कैसे भी counting कर लिजिए एक से 100 तक 50 odd number होंगे 50 even number होंगे 50 विशम संख्या 50 संख्या है ऐ एसी 120 तक आदा कर दीजिये 68 odd number होंगे और 60 ही क्या होंगे आपकी विशम number लिए यह बात confirm होती है एक से लिएक एक कितना बीच तक 60 odd number होंगे और 60 ही आपके even number होंगे बताद 60 Вिशम संख्याइ होंगी और 60 संख्याइ होंगे लेकि फिर भी अगर आपके दिल में क्या ड़ा पांच और साथ में भी दो का gap आएगा तो जब आपकी स्रीज में gap सेम होता है तो उसमें n निकलने का एक formula होता है एक trick होती है कि जो आपका आखरी नंबर है 119 उसमें से minus कीजिए first number एक आखरी नंबर में से क्या minus कीजिए पहला number और हमेशा gap से divide कर दीजिए gap यहाँ 2 का आगया एक और तीन में 2 का gap है तीन और पांच में 2 का gap है पांच और साथ में 2 का gap है gap से divide कर दीजिए और हमेशा एक को आपको plus करना है एक हमेशा plus करना है तो देखिए आप 119 माइनस 1 118, 118 को 2 से डिवाइड करो, कितना आएगा, 59, 69 आएगा, और प्लस 1 करेंगे, कितना जाएगा, 60 आजाएगा, लेकिन देखिए, किसी भी स्रीज में आपको N निकालना है, कि इसमें कितने नंबर है, बिल्कुल ये लेकिन नाच्रल नंबर स्पेशल वाले है, ये कौन से नाच्रल नंबर बनने दोस्तों, ये कौन सी प्राकत संख्याएं है, ये इवन नाच्रल नंबर है, ये क्या है, सम प्राकत संख्याएं है, क्योंकि 2, 4, 6, 8, ये सब क्या होते हैं, इवन नंबर होते हैं, तो देखिए, Odd number में, जो last odd number होता है वो 2N-1 माना जाता है और even last number माना जाता है 2N तो जब आपके सामने even number की series آजाए even number की series आजाए तो जैसे odd number का sum क्या होता है निकालने का formula क्या होता है N square होता है बस इसमें आपो क्या करना पड़ेगा N square ते करना है प्लस N भी करना पड़ेगा N का मतलब दोश्ट तो वही है कि आपकी इस रीज में कितने नमबर है अफिर आप देखिए 2 से लेकर 80 तक एक से लेकर 80 तक मैंने बता दी ना आपको 40 ओड नमबर होंगे और 40 ही इवन नमबर होंगे तो इसका मतलब क्या हुआ 2 से लेकर 80 तक कितने इवन नमबर होंगे 240 होंगे न तो यहाँ पर आपका N 40 बन गया तो बस अगर आप 2 से लेकर 80 तक के आपको संख्याओं को जोड़ना है तो फॉर्मला क्या कहता है N स्कूर प्लस N मतलब 40 तो 40 का स्कूर 16 16 प्लस 40 कितना आएगा 16 140 आएगा तो कितना सिंपल है कितना सिंपल है बज़े आपको फॉर्मले याद रखने हैं दोस्तो इसको न कुछ टीचर ट्रिक्स भी कह ज़ते हैं देकि मैं ट्रिक नहीं कहता यह तो फॉर्मले है क्या ही यह फॉर्मले है बस आपको यह याद रखने है पांच सिरीज होगी है दोस्तो कितनी होगी है पांच सिरीज अच्छे से कॉपी पर सारे फॉर्मले नॉट कर लेना दोस्तो अब देखे दोस्तो अगला कोश्चन अगलों कोश्य भी लाइंग वेज में पूछ रहा है वो पूछ सकते हैं जी Find the sum of all natural even number from 1 to 31 एक से 31 तक सभी प्राकत सम संख्याओं का योगफल ग्याद कीजिए बस दोस्तों एक बात पता कर दीजिए यार एक से लेकर 31 तक कितनी सम संख्याओं आती हैं कितने even number आते हैं एक से लेकर 30 तक आदे संख्याओं आदे विशम संख्याओं मतलब आदे even number आदे odd number तो एक से लेकर 30 तक तो 15 आ जाएंगे आपकी संख्याओं पंदरा इवन नमबर हो जाएंगे 31, 31 तो ओड नमबर है तो इसका उतलब क्या हुआ दोश्टो कि एक से लेकर 15 एक से लेकर 31 तक कितनी समसंख्याई आएंगी आपकी 15 आएंगी तो आपसे कोई बोले भाई एक से लेकर 31 तक के समसंख्याई को जोड़ो अपको क्या जोड़ना है 2 से लेकर 30 तक के संख्याई को क्या फ़ामला होता है एन स्क्वाईर प्लस एन 15 का स्क्वाईर 225 225 प्लस 15 244 तो कितना सिंपल कोईश्चन है देखी दोश्टो अगला कोईश्चन और दोश्तो अकला question है एक नहीं स्रीज आ गई, पांस स्रीज हो चुकी है, ये छटी स्रीज है, देखिए इसमें ना 1 का square, प्लस 3 का square, प्लस 5 का square, प्लस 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 19 का square है, यार दो साथ समझ गए होंगे, इसमें आपने क्या सिखाब, कि यार ये ना 8 number के square बन रहे हैं, व odd number हो, उतना ही आप square कर दीजिए, लेकिन ये सिरीज क्या कह रही है, कि अवा odd number के square का आपको sum निकालना है, तो सुनिए दोस्तो, अगर आपको odd number के square का sum निकालना हो, मैंने बुले ना आपको, जो आखरी odd number होता है, वो 2n-1 मानते हैं, और आखरी even number क्या मानते हैं, 2n, तो odd number है, तो अब देखिए आप लोग, अब एक से लेकर 19 तक, कितने odd number होते हैं दोस्तो, 10 होते हैं, इसमें tension वाली बात क्या है, भाई, एक से लेकर 20 तक, 10 odd number होते हैं, और 10 even number होते हैं, इसका मतलब इस सिरीज में 10 odd number हैं, और formula ही है आपके सामने, कि अगर आपको odd number के square को plus कर now, तो यह formula होता है, n का मतलब है 10, तो यहाँ पर 10 फूट किजिए आप, अब 2 into 10, 20, 20 minus 1, 19, 2 into 10, 20, 20 plus 1, 21, और अब और में 3, तो यह किस पर गया दोस्तो, 7 पर गया, यह कितना आ गया, 119, और 119, अब इसको आप 7 से इंटो कर दीजिए, कितना आएगा, 1330 आएगा, तो यह आपकी दोस्तो छटी स्रीज है, अगर आपको 8 number के square का sum निकालना हो, तो कितना simple question है, बस आपको formula याद करना है, यह काम आपका, यह काम दोस्तो मेरा नहीं है, मेरा काम है, यह formula लिखवाना और उसकी ओपर questions करवाना, लेकिन formula आपको याद रखना है, तो यह छटा formula है, आप देखें दोस्तो अगला question, और दोस्तो अगला question भी एक नई स्रीज आ गई जी, अब देख क्या समझ जाएंगे, 2 का square, प्लस 4 का square, प्लस 6 का square, डेड़ेड़ेश 30 का square, आप समझ गयोंगे दोस्तो, कि यह क्या show कर रहा है, even number के square का sum, क्या show कर रहा है, even number के square का sum, अगर आपको even number के square का sum, निकालना हो, तो उसको याद करने का बहुत अच्छा तरीका होता है, बहुत अच्छा तरीका होता है, सुनिए वो क्या होता है, दोस्तो हमने अभी सिखा था, कि natural number, प्राकर संख्याओ के, वर्गों का योखफल का formula क्या होता है, n into n plus 1 into 2n plus 1 upon 6, सिखा द number के square का sum निकालना है, तो आप उसको relation बनाईए, किस से प्राकर संख्याओ के square के साथ, जो formula बनाया था हमने, प्राकर संख्याओ के वर्गों का योखफल, जो मैं आपको बताये था, जो मैंने सिखाये था, आपको natural number के square का sum, उस formula को याद रखिए, वो formula लिखिए, और into क्य ना होता है, n into n plus 1 into 2n plus 1, अपोन में 6, बस उसे 4 से आप क्या कर दीजिए, multiply, तो देखिए दोस्तों, अब मैं क्या करूँगा, 2 का square, प्लस 4 का square, प्लस 6 का square, अब 2, 30 का square, दुबारे वो ही कानी हो गई, n का मतलब होता है कि इस स्रीज में कितने number है, अब 1 से लेकर 30 तक, मत 15 even number होते है, तो n क्या बन गया, अपका 15 बन गया, तो 4 into 15, n plus 1, 15 plus 1, 16, और 2 into 15, 30 और ये 31 बन जाएगा, अब वोन में क्या जाएगा दोश्तों, 6 आ जाएगा, अब ये 2 पे गया, ये 3 पे गया, फिर ये 5 पे गया, तो 2 into 5, तो ये आगया, आपका 160 into 31, अब 31 को आप 16 से क्या गड़ दीजिये, multiply, क्या गड़ दीजिये आप लोग, multiply, तो 406 बे और एक जिरू यहाँ पर पहले से है, तो आप कंसा कितना आगे दोस्तों, 4960 आगया, तो दोस्तों कितनी simple स्रीज थी, ये आपकी दोस्तों 7 भी स्रीज तो 7 स्रीज हो चुकिये दोस्तों, अभी आची क्लास में 1-2 स्रीज अपी नहीं हो रहेगी, तो क्लास को end तक देखते रहिएगा, देखिए दोस्तों अगला question, दोस्तों बड़ा ही शांदर question, आपको करना है, 5 square प्लस 6 square प्लस 7 square प्लस डैड़ डैश प्लस 20 square को add करने पे क formula भी क्या होता है, n into n plus 1, 2n plus 1, अब उन में 6 होता है, बिलकुल होता है जी, लेकिन एक दिक्कत है दोस्तों, ये वाला formula तभी valid है, तभी आप apply कर सकते हो, अगर आपके square 1 के square से start होते है, अब ये 5 के square से start होगे दोस्तों, किसे start हो गया, 5 के square से start हो गया, अब दोस्तों होत है न, वो इस question में ये formula पेल देते है, बस कुछ बच्चे तो n को 20 माल लेते है, और कुछ दिखाते समझदारी, वो सोचते हैं 5 से start हो रहा है, तो n 16 बन गया, बाइक कुछ भी सोच लीजिए, दोनों ही case में गलत होगा, और SSC, ऐसे questions बहुत पुछते हैं, कि वो 1 के square से start न है, क्योंकि कोई effect नी पड़ेगा, 2 से 2 क्या हो जाएगा, कैंसील हो जाएगा, अब मैं इसी concept को इस question में लगाऊँगा, देखी दोश्तों, इसमें 1 का square, 2 का square, 3 का square और 4 का square, ये 4 square गायब हैं, तो मैं क्या करूँगा, मैं अपनी तरफ से इन 4 number के square को add कर दूँगा, कर द माइनस भी करना पड़ेगा, मतलब आपको 1 square प्लस 2 square प्लस 3 square प्लस 4 square को माइनस भी करना पड़ेगा, और अब ये हमारा formula बन गया, and 20 है, 20 multiply 21, multiply 40 बना जाएगा, 2 into 20, 40, 40 plus 1, 41, और अपन में 6, अब ये 10 पे गया और ये 3 पे गया और ये 7 पर, दोस्तों आप यहां भी लग तो formula, लेकिन यहां तो लगाई जोती नहीं है, अगर आप जोड लेंगे जुड़ जाएगा, 16, 9, 25, 39, 30, ये 30 आ जाएगा, ठीक है ना, चै आप formula लगा दीजे, बस n को 4 माल लेना, अब देखिए, ये 70 into 41, अब आप इन्हें multiply किजिए, ये आएगा, 2870 minus 30, तो कितना बन ज 40, 2840, तो 5 के square से लेकर, 20 के square तक के number को अगर आप प्लस करेंगे, तो आपका answer आएगा 2840, और दोश्तों जितनी में आपको स्रीज करवाईए, सातों स्रीज, अगर वो स्रीज, जो मैंने आपको बताया, उससे start ना होकर, कहीं और से start हो जाए, तो आप इस तरीके को follow कर सकत है, और paper में दोस्तों, इस stat के questions काफी बात आए वे है, और आगे भी आते रहेंगे, तो इसको अच्छे से घर पर practice करना बिल्कुली मुश्किन नहीं है, मानि दोस्तों, इस series 11 से start बजाती, 11 का square प्लस 12 का square, अप टू 20 का square, फी में क्या add करता, 1 के square से लेकर, 10 तक का square add करता और इसको यहापर में क्या कर देता, माइनस कर देता, यह method कभी भी fail नहीं हो सकता, अब देखें दोस्तों, अगला question, दोस्तों, इस series बहुत भड़या series है, इसकी जितनी तारीफ करूं, कम है जी, कोई नई series नहीं है, जितना में आपको पढ़ाया है, उस ही पर depend करती है, द समतों निकालना मुझे आता है, दोस्तों, क्योंकि यह natural number की series बन रही है, यह प्राकर संख्या की series बन रही है, तो formula क्या होता है, n into n plus 1 upon 2, बिल्कुल कर देंगे आप, फिर उल्टा देखो, फिर यहाँ से लेकर नंचास तक, एक series यह बन रही है, अब यहाँ पर n को नंचा होगा, अब यह जो series है न दोस्तों, यह trick वाली series है, क्या है, यह trick वाली series, अब दोस्तों सी trick सीखिए आप, उस trick को सीख से पहले, आपको series का pattern सीखना पड़ेगा, सुनिए दोस्तों pattern क्या है, यह series पहले 1 से 50 तक गई दोस्तों, गई, एक से लेकर 50 तक, और उसके बाद इस गई, एक तक गई, अब मेरी बाद सुनना दोस्तों आप लोग, इस series में एक बात है जी देखने वाली, एक से लेके 49 और एक से लेके 49 यह नंबर ना कोमन है, यह दो-दो बार आ रहे हैं, कितनी बार आ रहे हैं, दो-दो बार, पचास एक ऐसा number है, जो एक बार आ रहा है, अब सुनिए दोस्तों, अगर ऐसी series आ exam में कभी भी आ जाए, अगर ऐसी series exam में आपको कभी भी दिख जाए, बस आपके एक काम करना है, वो number जो पूरी series में एक बार आ रहा है, बस आप उसका square कर दीजिए, वो ही आपका answer है, दोस्तों यह मैंने आपको इस series की क्या बताई है, ट्रिक बताई है, कि जब भी ऐसी series आ जाए, कि 1 से start हो, और वो एक number तक जाए, और फिर उस number के बाद reverse होना start हो जाए, और फिर कहां तक जाए, वन तक जाए, तो बस दोस्तों, जिस number के बाद वो reverse होई है, वो number एक ऐसा number होगा, जो पूरी series में एक बार आ रहा होगा, मतलब एक series का आपको योखफल दे देंगे, एक series का आपको sum दे देंगे, और दूसरी series का sum आपसे पूछेंगे, जैसे question में आपके सामने लिखा है, कि एक का square, प्लस दो का square, प्लस तीन का square, प्लस डढड़े-ड़ेश, ट्वेंटी का square, का जो sum आ रहा है, वो कितना आ रहा अब ये बात तो confirm है, अगर वो हमको एक स्रीज का सम दे कर, दूसरी स्रीज का सम पूछेंगे, तो यार दोनों स्रीज में कोई न कोई relation तो बनेगा, तब ही तो पूछ रहा है, ने तो क्यों पूछेंगे वो हमसे, तो देखें दोस्तो, relation तो बनेगा, ये तो confirm है, अब मुझ पकड़ लिए बच्चमन रिएलेशन, जिस स्रीज का सम मुझे दे रखा है, और जिस स्रीज का सम मुझे निकालना है, उनके elements में दुगने का फर्क है, जिए, दूसरी स्रीज का element, पहले स्रीज का दुगना हो रहा है, अब पेपर में दुगना भी हो सकता है, तीन गुना भी हो सकता है आधा भी हो सकता है वन थर्ड भी हो सकता है वो आपको पकड़ना है तो दोस्तों सुनिए जब आपने यह पकड़ लिया कि इसमें दुगने का relation है मतलब twice दुगने का relation है और उसका मतलब बता है two से multiply करना और आप देखिये बापको आपके स्रीज में square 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 है वर्ग work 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 है तो आपको करना क्या है वो जो relational पकड़ आए ना कि हर number 2 से multiply हो रहा है आप उसका square कर दीजिए और जो आपकी पछली स्रीज का sum है उससे क्या करदीए फिर आप multiply मैं आपको क्या बताया कि हर नंबर 2 से क्या हो रहा है multiply और पूरी स्रीज में आपका square है तो आप क्या गर दीजिए 2 का square और जो पिछली स्रीज का आपको योगफल दे रखा है उससे क्या गर दीजिए आप लोग क्या हो रहा होता यह क्यूब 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 करता मतलब यह बड़ा सिंपल है जो elements का relation बन रहा है वो तो आई गई आएगा हर element 2 से multiply हो रहा है अगर power 2 है तो आप square कर देना अगर power 3 है तो आप cube कर देना पावर 4 है तो आप power 4 कर देना तो यह भी एक स्रीज होती है लेकिन इसके लिए आपको क्यों formula याद करने की जरूद नहीं होती है अगला question यह अगला question जो है ना एक नहीं स्रीज बन रही है और इस स्रीज में क्या है दोस्तों देखिए 1 square minus 2 square plus 3 square minus 4 square plus 5 square minus 6 square plus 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 99 square और minus 100 square तो यहाँ पर हमने बात सीखी जो odd number है जो विशम सिंख्याई है उनके square के साथ तो plus का sign है और जो even number के square है उनके साथ minus का sign है तो सुनिए दोस्तों इस स्रीज का क्या formula होता है निकान लेगा दोस्तों इसका formula यह होता है n into n plus 1 upon 2 और minus n into n plus 1 upon 2 अब आप सोचेंगे यह दो formula क्या सकते है तो सुनिए दो formula क्यों ह खतम हो रही है अगर आपकी स्रीज odd number पर खतम हो रही है तो formula यह लगेगा इसलिए यहाँ पर दो case होते हैं पहली स्रीज है यह जिसमें दो case है क्योंकि इसमें plus minus इसलिए दो case बने है अगर स्रीज आपकी odd number पर खतम होगी तो formula यह apply होगा E1 पे खतम होगी तो formula यह अपलाई होगा फिलाल मेरे question में दोस्तों किस पर खतम हो रही है E1 पे खतम हो रही है तो formula क्या लगेगा minus 1 into n plus 1 upon me 2 n का मतलो 100 है क्योंकि स्रीज 1 से शुरू हो रही है नंबर लगाता रहा है तो 100 नंबर है इसके अंदर तो minus 100 into 101 बटे में 2 तो यह 50 पे cancel दोस्तों और आप कंसके तना आगया minus 50 50 क्या आगे दोस्तों minus 50 50 तो इस स्रीज पी का लिख लिजिए very very important बड़ी अच्छी स्रीज है दोस्तों यह दोस्तों अगला question अगला question एक नई स्रीज 1 multiply 2 plus 2 multiply 3 plus 3 multiply 4 plus dadda dash plus 99 multiply 100 दोस्तों एक स्रीज के अंदर दो स्रीज समाईवी है देखिए ऐसे 1, 2, 3, 99 एक दोस्तों देखिए 2, 3, 4, 100 बस यह ध्यार लखिए 1 से start हो रही है 1 multiply 2 plus 2 multiply 3 plus 3 multiply 4 और dadda dash 99 multiply 100 तो दोस्तों जब भी ऐसी स्रीज आपके पास आजाए आपके एक काम करना है आपको स्रीफ जाना है last number के पास लास्ट में दो नमबर लिखे हुए है 99 into 100 ठीके दोस्तों फिर आपके एक काम और करना है 100 से अगला नमबर क्या होता है 101 आप 101 लिखेंगे और बटे में इस स्रीज में कितनी स्रीज है 2 स्रीज 2 से 1 ज़्यादा क्या होता है 3 तो आप 3 से divide करेंगे किस से divide करेंगे 3 से अब आप इसो क्या कीजिए simplify कीजिए 1030 into 101 1030 आएगा और into 100 तो आपका योगफल कितना आगी है दोस्तो 3 3 3 3 3 double 0 तो कितनी असान स्रीज है अब ये मैंने आपको एट्रीक बता दी दोस्तो इसे आप formula भी कह सकते हो ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है लेकिए pattern क्या बन रहा है 1 multiply 2 स्रीज 1 से start हो रही है फिर 1 के बाद 2 आता है ना तो 1 multiply 2 प्लस अब 2 multiply 3 1 multiply 2 प्लस 2 multiply 3 प्लस 3 multiply 4 चाहे end कहीं पर हो दोस्तो फिलाल मेरे question में 99 into 100 पे end हो रहा था तो मैंने दो नमबर लिखे 100 के बाद 101 आता है multiply में 101 और बटे में 3 आएगा मेशा और याद करने की trick क्या है तीन को इस स्रीज में 2 स्रीज है 2 से 1 ज्यादा क्या होता है नीचे 3 आएगा मनों दोस्तों ये स्रीज ना 50 into 50 पे खतम होती मैं example दे रहा हूँ सब कुछ से मिलाता 50 multiply 51 और next नमबर क्या होगा 52 multiply 52 अपोन में 3 अगर ये स्रीज 100 multiply 101 पे खतम होती 100 multiply 101 multiply next नमबर क्या बन जाएगा 102 और बटे में 3 आएगा दोस्तों देखे दोस्तों आज की क्लास का आखरी question question दोस्तों पिछले वाला ये काफियत तक बस इसमें 3 स्रीज आ गई 1 multiply 2 multiply 3 plus 2 multiply 3 multiply 4 plus 3 multiply 4 multiply 5 और plus plus का जा रहा है 8 multiply 9 multiply 10 तक तो देखे इस स्रीज को आप कैसे करेंगे इसमें 1 स्रीज में 3 स्रीज है तो जैसे पिछले question में किया था last के 3 नमबर ठालीजी आप लोग 8 multiply 9 multiply 10 10 के बाद क्या आएगा 11 11 लिखे अब दोस्तों इस स्रीज में कितनी स्रीज है 3 स्रीज है तो नीचे 4 आएगा पिछले question में 2 स्रीज थी तो बटे में 3 आया था और इसमें 3 स्रीज है तो बटे में 4 आएगा इसको आप क्या कीजिए अब solve कीजिए यह आएगा 180 और into 11 कितना जाएगा 1980 आजाएगा तो देखिए दोस्तों आज की class में मैंने आपको कितनी बढ़िया बढ़िया स्रीज करवाई कुछ स्रीज के मैंने आपको familiar लिफाई दोस्तों और कुछ स्रीज के मैंने आपको tricks बताई है दोस्तों लेकिए अभी स्रीज खतम नहीं हुई है अब ही जो बाकी स्रीरे दोस्तों मैं अगले पार्ट में लेकर आऊंगा अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें शेर करें और हाँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें